इस समय मैं और प्रिया हम बाहर आए हुए हैं जहां हमारे चार बंगलोज बन रहे हैं हमारे रेजिडेंट्स के लिए। हमारे को बड़ी बारी लोग पूछते हैं कि भाई हमने भी mud construction करनी है, कैसे शुरू करें या कितना पैसा चाहिए। तो इन बंगलोज की कंस्ट्रक्शन के एग्जाम्पल से मैं आपको बताता हूं कि भाई किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। तीन चीज़ें हैं वैसे तो। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पता होना चाहिए आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, आपको कितना मतलब क्या बेडरूम चाहिए, कितनी बड़ी किचन चाहिए, एटसेट्रा एटसेट्रा। हमारे तो स्टूडियो अपार्टमेंट है, मैं आपको अंदर दिखाता हूँ। सेकंड इज आपके पास कितनी स्पेस अवेलेबल है। हमारे पास पर बंगलो करीब 250 स्क्वायर फुट थी, तो that is a factor. And तीसरा फैक्टर आपको प्रिया बताएंगी।
एक्चुअली रॉबिन, ये दोनों फैक्टर्स से पहले सबसे पहली चीज़ ये आती है कि आपको अपना रीजन स्टडी करना होगा, क्योंकि आपकी रिक्वायरमेंट और आपकी कॉस्ट उस हिसाब से बदल सकती है अगर आपको अपनी रीजन के बारे में अगर आपने मिस कर दिया, ओवरलुक कर दिया ये फैक्टर को। तो आप पहले जानिए आपकी लोकल, आपको लोकली कौन से मटेरियल अवेलेबल है, वहाँ की कंस्ट्रक्शन किस तरीके से होती है, आप कोई कंस्ट्रक्शन टेक्निक यूज़ कर रहे हैं तो उनकी रेसिपी क्या होगी, उनको बनाने का तरीका क्या होगा, वो कितना टाइम टेकिंग हुआ। और क्योंकि अगर आप एक बार रीजन स्टडी कर लेंगे तो आपको क्लाइमेट के बारे में पता चलेगा, मटेरियल के बारे में पता चलेगा, आपके आपके पास क्या स्किल है, वो सारी चीज़ें को ध्यान में रख के फिर आप अपने आगे के स्टेप्स को।
वेट, मैं आपसे एग्जाम्पल से समझूंगा प्रिया। जैसे ये हमने पलंथ बना रखी है यहाँ पे। अब हम लोग यहाँ पलंथ इसलिए ऊंची करते हैं क्योंकि हम हिमाचल में हैं, यहाँ पानी बहुत ज़्यादा आ जाता है। क्या आपका मतलब इससे है कि ये रीजन स्पेसिफिक एक चीज़ है?
हाँ जी, जैसे कि यहाँ पे बारिश बहुत ज़्यादा होती है तो we can't, हम डायरेक्टली मड से construction from the very bottom mud से कंस्ट्रक्शन शुरू नहीं हो सकता। तो हमें एक डैम प्रूफ एक लेयर चाहिए जो हमें स्टोन से मिलती है और हमारी दीवारों पर डायरेक्टली बारिश की बारिश का पानी नहीं आएगा।
समझ गया। और नेचुरल मटेरियल से आपका मतलब है जो भी लोकली अवेलेबल मटेरियल, जैसे हमने ये चील के पेड़ की थमियाँ यूज़ करी हैं, पाइन, ये सस्टेनेबल है यहाँ। यहाँ हमने बैम्बू यूज़ किया है जो तो हर जगह ही सस्टेनेबल है और यहाँ तो काफ़ी अवेलेबल है। सबसे ऊपर जो छत है वो स्लेट की है जो अगेन लोकली अवेलेबल है।
हाँ जी, तो अगर आप चाहे, अगर आप मे बी महाराष्ट्र में बैठ के स्लेट स्टोन के सपने देखेंगे तो वो तो नहीं पॉसिबल होगा।
मतलब पॉसिबल है लेकिन गलत होगा।
गलत है, हाँ। तो वो सस्टेनेबल के फैक्टर में नहीं आ, के कैटेगरी में नहीं आता है।
ओके, मैं समझ गया। बाय the way प्रिया हमारी आर्किटेक्ट है, तो जब हमने शुरू किया ना तो सबसे पहले हमें हमने एक आ, क्या कहते हैं आप लोगों, मैं तो उसको नक्शा ही कहता हूँ हिंदी में,
हाँ, तो हमारी जो डिज़ाइन लेआउट,
डिज़ाइन लेआउट। ये वाला डिज़ाइन लेआउट मेरे फ्रेंड अभिषेक ने दिया था, प्रिया हमसे बाद में आके जुड़ी थी। तो देखिए ये जो लेआउट था ये डिक्टेट करता है कि आपकी फाउंडेशन कैसी खुदेगी। अब ये छोटा स्ट्रक्चर है, इसमें हमने एक स्ट्रक्चरल इंजीनियर से कंसल्ट नहीं किया। प्रिया, हमने क्या ये गलत किया इतन, या इतने छोटे स्ट्रक्चर के लिए जो हमने बड़ा नहीं उठाना, इज़ that okay?
नहीं, ये बहुत सिंपल स्ट्रक्चर है। तो एट द सेम टाइम अगर आप डिज़ाइन कर रहे हैं तो आप उसको कितना, किस इंटेंसिटी, मतलब कितना सिंपल रख रहे हैं, कितना कॉम्प्लेक्स रख रहे हैं, उसके बेसिस पे आप डिसाइड करेंगे। अगर कुछ चीज़ें लोकली, लोकल मेथड से हो सकती है तो उनको उसी हिसाब से फिर बनाना बनाना चाहिए।
ओके, तो ओके, मैं आपको दिखाता हूँ। तो हमने जब लेआउट हमें मिल गया उसके हिसाब से हमने नींव खोद ली। नींव के ऊपर ये जो पत्थर हैं इसको हम पलंत करें, ये यहाँ पे इसलिए ताकि बरसात अंदर ना जाए। उसके बाद अब इस समय तो सारे में मिट्टी हो गई है, जिन दीवारों पे मिट्टी नहीं हुई मैं आपको दिखाता हूँ। ये ईंटें हमने मिट्टी की है, इसके लिए आपको एक वो मिल जाता है, फर्मा कहते हैं हम तो, इट्स अ फॉर्म, मोल्ड कह लीजिए, जिससे आप मिट्टी की ईंटें बना सकते हैं। उसमें मिट्टी रहती है और स्ट्रॉ स्ट्रेंथ के लिए। तो ये जो सारी कंस्ट्रक्शन है ये रेगुलर जैसे चुनाई चलती है वैसी ही है, एक्सेप्ट लाल ईंट की जगह मिट्टी की ईंट यूज हुई है, सीमेंट की जगह गारा यूज हुआ है। फिर आ जाते हैं हम प्लास्टरिंग पे। तो प्लास्टरिंग जो है यूजुअली सीमेंट की रहती है। हम यहाँ पे प्लास्टरिंग जो कर रहे हैं वो अगेन इसमें मिट्टी है और भूसा। तो मैं आपको दिखाता हूँ, बाहर इन्होंने एक छोटा सा ढेर सा लगा रखा है जिसको पैर से फिर वो काफी मिक्स करते हैं और वो लगाते हैं। तो कोई बहुत ज्यादा इसमें प्रिया, इसके लिए कोई खास रेशो है जो यूज होनी चाहिए भूसे और मिट्टी के बीच की?
Uh, तो जब मैंने बोला कि हम रीजनल स्टडी करेंगे तो उसमें आपका क्लाइमेट स्टडी, आपकी सॉइल स्टडी, सब कुछ इंक्लूड होता है। तो अगर आप सॉइल स्टडी कर रहे हैं तो आपको अपने सॉइल का कंटेंट पता चलेगा उससे कि उसमें कितना सैंड है, कितना क्ले है, उसके हिसाब से फिर आप अपना भूसा वगैरह मिक्स करते हैं। वो भी चीज़ें, ये सारी चीज़ें बहुत सब्जेक्टिव है depending place to place.
ओके, Priya ने थोड़ा आपको डरा दिया है, इतनी स्टडीज की आपको जरूरत नहीं है, आप लोकली पूछ सकते हैं भाई मिट्टी कैसी है, क्योंकि जो लोग ऐसे घर बनाते रहे हैं उन्हें अंदाजा होता है। तो ये हमारा मिट्टी का ढेर है जो हमने यहीं से खोद के निकाली हुई है। इसमें हमने भूसा मिक्स किया हुआ है जो गाय का आता है, और इसी की ये फर्स्ट लेयर ऑफ प्लास्टरिंग चल रही है। ये सूख के ऐसी दिखती है। अब इसको भी यहाँ पे एक फंटी जो आती है जो नॉर्मल मेसनरी वर्क में यूज होती है, उससे हमने स्मूथली किया है। नॉर्मली गांव में हाथ से ही होता है, वो थोड़ा मोटा मोटा रफ रहता है। ये जो फर्स्ट लेयर है इसमें आपको क्रैक्स दिख रहे हैं, तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि मिट्टी और गोबर की एक लेयर इस पे लगाई जाएगी, उसको हम दड़ाई कहते हैं। जो थर्ड लेयर स्मूथ करने के लिए है और थोड़ा लॉन्ग लास्टिंग है, वो है गोबर और फेविकोल की। अब मैं आपको अंदर ले चलता हूं, हम आपको अपनी रिक्वायरमेंट्स बताएंगे और बताएंगे उसके हिसाब से हमने ये डिजाइन क्यों किया। तो ये स्टूडियो अपार्टमेंट है, सिर्फ एक ही व्यक्ति इसमें हद से दो लोग रहेंगे, मतलब एक व्यक्ति या एक कपल। और ये जो है ये किचन स्पेस है, तो यहाँ पे एक स्लैब आ जाएगी, तो this will be like a kitchenette जो लिविंग रूम से कनेक्टेड ही है। लिविंग रूम छोटा है, यहाँ पे सिर्फ एक सोफा रहेगा, एक टेबल रहेगी, यानी कि काम करने की स्पेस, हैंग आउट स्पेस छोटा सा ही बाथरूम शावर कंबाइंड है यहाँ पे और इसमें शावर और जो टॉयलेट स्पेस है उसके बीच में शावर कर्टेन आके एक डिवीजन आ जाएगा। आप देख रहे हैं ये जो सारी जो लाल दीवारें हैं ना, ये वेट वॉल्स हैं, तो जहाँ पे भी प्लम्बिंग है आएगी वहां पे हमने लाल ईंट का प्रयोग किया है और सीमेंट का, ताकि ऐसा ना हो पाइप लीक हो और धम से सब नीचे आ जाए। उसके बाद ये ऊपर लॉफ्ट स्पेस है जो बेडरूम का काम करेगी और यहाँ पे एक सीढ़ी लगी है। अभी तो ये टेम्परेरी सीढ़ी है, पर यहाँ पे एक प्रॉपर सीढ़ी रहेगी। अब छत जो है हमने पिछले वाले बंगलोज की टोटल बांस और जो पेटियां उससे बनाई थी। अब की बार हमको चील की लकड़ी अच्छे प्राइस पे मिल गई और हमने उससे सारा काम किया है। खैर, आप जितने मर्जी वीडियोस देख लीजिए, जितने मर्जी किताबें पढ़ लीजिए, जब आप काम शुरू करते हैं तो लगता तो चैलेंजिंग है। तो मैं कहूँगा सबसे पहले एक अच्छा कोई आर्किटेक्ट ढूंढ लीजिए जो आपकी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से आपको एक सिंपल नक्शा बना के दे सके। बिकॉज सिंपल कंस्ट्रक्शन में यह है कि भाई आपको uh, महंगी भी कम पड़ेगी, प्रॉब्लम्स आने के चांसेस भी कम है और वो हो भी जल्दी जाएगी। Mud anyway is a forgiving medium, तो काम करते हुए कुछ गलत होता है, आपने दीवार तोड़ी, उसी मिट्टी को गीला किया और दोबारा से उससे कंस्ट्रक्शन आप कर सकते हैं। तो खैर, सबसे पहले एक आर्किटेक्ट ढूंढिए और उसके बाद जो आपके लोकल एरिया में जो मेसन्स हैं, लेबर हैं, वो आपकी कंस्ट्रक्शन में हेल्प कर सकते हैं। Hope this was a little helpful. Bye.